हिंदु धर्म में प्रतेक पूर्णिमा तिथी का विशेश महत्व है लेकिन जेश्ट माह में पढ़ने वाली पूर्णिमा तिथी खास है क्योंकि इस दिल सुहागिन महिलाएं अपने पती की लंबी आयों का आशेरवाद प्राप करने के लिए वर्णिमा का ब्रत रखती हैं वट पुर्णिमा दोजार तेज व्रत की तारिक और शुप मुरत वट पुर्णिमा शनिवार 3 जून को है पुर्णिमा तिती प्रारंब 3 जून को 11 बजकर 16 मिनद पर पुर्णिमा तिती समाप 4 जून को 9 बजकर 11 मिनद पर वट पुणिमा व्रत की पुजा विधी वट व्रिक्ष के नीजे सावित्री और सत्यवान साथी यम की मिट्टी की मूतियां स्थापित कर पुजा करें वट व्रिक्ष की जड में पानी डालें पुजा के लिए जल, मौली, रोली, कच्चा सूत, भिगोया हुआ चना, पुश्प और धूप रखें जल से वट विच्ष को सीज़ कर तने के चारो ओर कच्चा सूत लपेट कर तीन बार परिक्रमा करें इसके बाद सत्यवान सावित्री की कथा सुने कथा सुनने के बाद चना, गूड का बायना निकाल कर उस पर सामर्थ अनुसार रुप्ए रखकर अपनी सास या सास के समान किसी सुहागी मैला को दे कर उनका आशिरवाद ले वट सावित्री कोनिमा का महत्व वट सावित्री पोनिमा व्रत में बर्गत के पेड़ की पूजा की जाती है मानिता है कि बर्गत के पेड़ की आयू सेक्डो साल होती है चुकि महिलाएं भी बर्गत की तरह अपने पते की लंबी आयू चाहती है और बर्गत की ही तरह अपने परिवार की खुशियों को हरा हरा रखना चाहती हैं इसलिए यह व्रत करती हैं वही एक अन्य कौरानिक कथा के अनुसार सावित्री ने बर्गत के नीचे बैठ कर तपस्या करके अपने पती के प्रानों की रक्षा की थी इसलिए व्रत सावित्री पुलिमा व्रत पर बर्गत की बेर की पूजा की जाती है